नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ tata altroz के लिए nine inch car android stereo. दोस्तों, स्टीरियो आपको मिलता है coupler to coupler socket and frame के साथ। लगने के बाद कुछ इस तरीके की आपको इसमें फिटिंग मिल जाती है। साथ में आपको इसमें मिलता है two plus thirty two G B specifications with Apple CarPlay Android Auto. चलते हैं दोस्तों मेन स्क्रीन की तरफ। गाइस, ये इसकी मेन स्क्रीन है। कुछ इस तरीके का बाय डिफॉल्ट आपको इसमें इंटरफेस मिल जाता है, जिसमें कि आपको मेन स्क्रीन पर ही स्पीडोमीटर मिल जाता है, जो स्पीड दिखाएगा जब भी आपकी कार रनिंग में होगी। इसके साथ ही दोस्तों आप इसकी मेन स्क्रीन को कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। टोटल इसके अंदर आपको 22 होम स्क्रीन के कस्टमाइजेशन ऑप्शन मिल जाते हैं। ये देखिए, टोटल ये 22 ऑप्शन है इसके अंदर। मैं आपको एक दो थीम इसमें ट्राई करके दिखाता हूँ। ये देखिए गाइस, इस थीम के अंदर आपको टोटली डिफरेंट दो तरीके से मेन्यू ऑप्शन मिल जाते हैं। एक तो ये है एंड उसके साथ इस साइड से भी आपको मेन्यू ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन इसका जो लेआउट है वो टोटली डिफरेंट है। इसी तरीके से आपको टोटल वाइज थीम के अंदर अलग अलग चीज़ें मिल जाती हैं देखने को। ये देखिए, जैसे ये है, इसके अंदर नॉर्मल आ गया। इसके साथ ही दोस्तों जो इसका मेन मेन्यू बार है उसके अंदर भी आपको कस्टमाइजेशन के काफ़ी अच्छे ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे कि ये देखिए, जो इसके मेन्यू आइकन्स आइकन्स का डिज़ाइन चेंज करने के लिए आपको टोटल सात तरीके के ऑप्शन है। इसके साथ ही आपको पेज टर्निंग इफेक्ट मिल जाते हैं। और दोस्तों इसके साथ साथ आप इसका बैकग्राउंड वॉलपेपर भी चेंज कर सकते हैं। ये देखिए, ये सभी ऑप्शंस आपको अवेलेबल हैं फॉर बैकग्राउंड वॉलपेपर। ये देखिए दोस्तों, तो गाइस इसकी मैं आपको वीडियो क्लैरिटी चेक करा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसकी pure H D I P S display है। इसे आप किसी भी एंगल से देखते हैं तो जो आपका व्यूइंग एक्सपीरियंस है और जो कलर्स हैं वो बिल्कुल सेम रहने वाले हैं। इसमें किसी भी तरह का चेंज नहीं आएगा। और जो नॉन IPS Display वाले सेट होते हैं उसके अंदर अलग अलग एंगल से देखने पर जो कलर है वो थोड़ा चेंज हो जाता है। दोस्तों चलते हैं इसके बाकी फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस की तरफ। ये इसका मेन्यू बार है। इसके अंदर आपको Google maps, YouTube, Google Chrome, Play Store, ये सभी चीज़ें इनबिल्ट मिल जाती हैं। इसके अलावा भी अगर कोई एप्लीकेशन आप अपने डिवाइस में डालना चाहते हैं, जैसे कि Amazon Prime Music, Wynk Music या कोई भी एप्लीकेशन, तो आप PLAY STORE से जाके डाल सकते हैं। जस्ट आपको अपने फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑन करके इसमें कनेक्ट करना है। गाइस, अगर आपकी गाड़ी के अंदर स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल्स लगे हुए हैं तो उसको भी आप इसके साथ कैलिब्रेट कर सकते हैं। आपको मेन स्क्रीन पर ही स्टीयरिंग व्हील की का ऑप्शन मिल जाता है। जस्ट आपको इसको ओपन करना है एंड वन बाय वन आपको एक एक बटन अपने कार के स्टीयरिंग पे प्रेस करना है। उसके बाद आपको इस यहाँ प्रेस करना है फंक्शंस के अकॉर्डिंग और लास्ट में आपको सेव कर लेना है। एंड दोस्तों उसके बाद आपकी गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल से ही आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। चलते हैं दोस्तों इसकी स्पेसिफिकेशंस की तरफ।
इसके अंदर आपको एम टी के सीरीज़ का eight two two seven L processor मिल जाता है। इसके अंदर आपको thirty two G B storage मिल जाती है और टू जी बी रैम मिल जाती है। इसके अंदर आपको सेटिंग में शो चार जी बी होगा, लेकिन एक्चुअल जो इसकी रैम है वो टू जी बी है। उसके बाद दोस्तों इसके अंदर आपको T M two three one three series का साउंड प्रोसेसर मिल जाता है, जिसका ऑडियो आउटपुट काफ़ी अच्छा है। उसके बाद दोस्तों इसके अंदर आपको WI-FI की सेटिंग मिल जाती है। यहाँ से आप इसको ऑन करके इसमें WI-FI कनेक्ट कर सकते हैं। फिर आप इसके अंदर Bluetooth की सेटिंग पे जा सकते हैं। जो भी डिवाइस आपको अपना कनेक्ट करना है वो यहाँ से आप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये ऑडियो की सेटिंग है कि बाय डिफ़ॉल्ट जब सेट चालू हो तो उसके अंदर आपको किस चीज़ की कितनी वॉल्यूम रखनी है। उसके बाद गाइस ये डिस्प्ले का ऑप्शन है। इसके अंदर आपको ये डे एंड नाइट की ब्राइट उस इसके अंदर आपको डे एंड नाइट की ब्राइटनेस के अलग अलग ऑप्शन मिल जाते हैं। इसके साथ ही जो इसकी पैनल लाइटिंग है, इसको भी आप यहीं से ऑन ही ऑफ कर सकते हैं। जब आपको ऑफ करनी है तो आपको मैनुअल कर देना है, और जब आपको सेमी ऑटोमेटिक कर देंगे तो जो गाड़ी से इसको कमांड मिलेगी उस हिसाब से ये चालू या बंद होगा। जैसे कि रात को जब भी आप अपनी लाइटिंग जलाते हैं, पार्किंग बल्ब जलाते हैं, हेडलाइट जलाते हैं, तभी ऑन हो जाएगा। और अगर आपको इसको ऑन रखना है तो आपको इसको ऑटो पे डाल देना है। इसके साथ ही आपको यहाँ पे वॉलपेपर एंड स्क्रीन सेवर के ऑप्शन मिल जाते हैं। उसके बाद आपको इसके अंदर ये स्लीप का ऑप्शन मिल जाता है। इसको बाय डिफ़ॉल्ट थ्री डेज़ पे ही आपको रहने देना है। फिर आपको एक कार सेटिंग ऑप्शन मिल जाता है, इसमें सभी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। गाइस फैक्ट्री सेटिंग का पासवर्ड इसमें by default one two three four है। उसके अंदर आपको ये बाकी की सेटिंग मिल जाती है। इसके अंदर अगर आपको अपना कैमरा सेट करना है तो उसके लिए आपको ये बैक कार सोर्स सेटिंग पे जाना होगा और उसके बाद आप यहाँ से अपने कैमरा टाइप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों इसके अंदर आपको ये apple carplay का ऑप्शन मिल जाता है और उसके बाद आपको अपने फ़ोन को इसे कनेक्ट कर लेना है। इसके लिए आपको अपने फ़ोन का Bluetooth ऑन करना है। आपको डिवाइस के अंदर जाके न्यू डिवाइस सर्च कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, एक कार बीटी मेरे में ऑलरेडी है, लेकिन ये कोई और डिवाइस है और ये अवेलेबल डिवाइस में अलग से कार बीटी दिखा रहा है, तो मुझे यहाँ जाके कनेक्ट करना है। उसके बाद आपको पेयर कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, कनेक्ट होती ही ऑटोमेटिकली इसके अंदर Android Auto का पेज खुल चुका है और ये ऑटोमेटिकली इसमें कनेक्ट हो जाएगा। इसमें आपको अलग से कुछ भी नहीं करना है। ये देखिए दोस्तों, without any wire connection automatically ये जो फ़ोन है Android Auto इसके अंदर चल चुका है। ये देखिए दोस्तों, Android Auto के सभी ऑप्शन इसमें आपको दिखा रहा है। Android Auto में दोस्तों बेसिकली क्या होता है कि आपके जो फ़ोन का डाटा है वही स्क्रीन के अंदर शो होता है। आपके फ़ोन में जो भी म्यूज़िक एप्लीकेशन आपने डाउनलोड करके, जैसे मेरे केस में मैंने वाई टी म्यूज़िक इस फ़ोन में डाल रखी है, तो वो आपको दिखा रहा है। व्हाट्सएप पे कोई मैसेज आ रहा है तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। कोई भी कॉल रिसीव करनी है या फिर कोई नंबर डायल करना है तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। आपके जो फ़ोन के कॉन्टैक्ट है वो भी इसमें शो होते रहेंगे।
और मैप्स पे जाने के लिए इसमें डायरेक्ट यहाँ पे साइड में शॉर्टकट दिया होता है। अब इस तरीके से आप मैप पे आ जाते हैं। दोस्तों, जैसे कि ये मेरा मोबाइल है, ये एक न्यू मोबाइल है M I note eleven pro. इसके अंदर wireless चल रहा है ये Android Auto, और साथ में ही मैं अपने एक दूसरे मोबाइल में कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन उसमें wireless नहीं चल रहा, उसमें वायर लगा के चल रहा है। तो दोस्तों, ये मोबाइल फ़ोन पे डिपेंड करता है कि उसमें wireless चलेगा या वायर्ड चलेगा। दोस्तों, मैं दिखा रहा हूँ कि इस पैकेज के साथ आपको और क्या-क्या मिलता है। दो पीस ये यूएसबी केबल मिल जाती है, जिसमें कि आप पेन ड्राइव और Android Auto के लिए यूएसबी कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, एक आपको इसके साथ ही जीपीएस कनेक्टर मिल जाता है, जिससे कि डिवाइस की जो करंट लोकेशन है वो काफ़ी एक्यूरेटली आपको शो होती है, एंड जो गाड़ी की करंट स्पीड शो करता है वो भी इसी से शो करता है। दोस्तों, उसके साथ ही आपको ये फाइव आर सी केबल मिल जाती है, इससे कि आप अपनी बेस ट्यूब और म्यूजिक आउटपुट ये सभी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर आपको एक ये सी वी बी एस का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे कि आप फ्रंट कैमरा भी अपना कनेक्ट कर सकते हैं। एक दोस्तों, आपको ये REVERSE Camera की इनपुट केबल मिल जाती है और साथ में आपको ये माइक मिल जाता है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।